हे गाइस, अगर आप भी एक paypal account open करना चाहते हैं तो आज मैं आपको सारा प्रोसेस बताने वाला हूं कि कैसे आप एक नया फ्रेश paypal account open कर सकते हैं, किस तरीके से आप उसमें बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं, किस तरीके से आप वहां पे पैसों का लेन देन कर सकते हैं, सारा सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले आप किसी भी एक ब्राउज़र में सर्च करेंगे paypal. paypal सर्च करने के बाद आपके सामने ये वाली वेबसाइट ओपन हो जाएगी, PayPal डॉट कॉम। सिंपली आपको इस पर टाइप कर देना है। टाइप करने के बाद आपके सामने यहाँ पे एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्ट आप इस पेज पे आ सकते हैं। ओके, यहाँ पे आने के बाद आप यहाँ पे इसका पूरा इंटरफेस देख सकते हैं, जो कि PayPal डॉट कॉम के होम पेज का इंटरफेस है। अगर आपका इसमें पहले से अकाउंट है तो आप लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे डायरेक्ट लॉगिन हो सकते हैं। फिलहाल हमारे पास यहाँ पे कोई भी अकाउंट नहीं है, इसलिए हम यहाँ साइन अप फॉर फ्री के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कि आप यहाँ पे किस कैटेगरी का अकाउंट बनाना चाहते हैं। नीचे आपको यहाँ पे दो कैटेगरी देखने को मिल जाएगी। पहली यहाँ कैटेगरी है इंडिविजुअल अकाउंट की और दूसरी यहाँ पे है बिजनेस अकाउंट की। तो अगर आप यहाँ पे इंडिविजुअल अकाउंट ओपन करते हैं तो आप इसके थ्रू केवल पैसे को सेंड कर सकते हैं और आप इसके थ्रू पैसे को रिसीव नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप यहाँ पे अपना एक बिजनेस अकाउंट ओपन करते हैं तो इसके थ्रू आप यहाँ पे पैसे को रिसीव भी कर सकते हैं और साथ ही आप यहाँ पे पैसे को सेंड भी कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे जिस भी तरीके का अकाउंट ओपन करना चाहते हैं आप यहाँ पे अपने हिसाब से ओपन कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे एक बिजनेस अकाउंट ओपन करेंगे क्योंकि हम यहाँ पे पैसे सेंड भी करना चाहते हैं और पैसे रिसीव भी करना चाहते हैं। तो हम यहाँ बिजनेस अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली आप इस पर टाइप करेंगे। उसके बाद आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा। फिर नीचे आपको यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस फिलअप करना होगा। फिलअप करने के बाद नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली आप इस पर टाइप करेंगे। उसके बाद फिर आप यहाँ पे अपना पासवर्ड डालेंगे। पासवर्ड डालने के बाद नीचे आप यहाँ सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। पासवर्ड आपका कैसा होना चाहिए स्क्रीन पे आपको देखने को मिल रहा होगा। आपका पासवर्ड यहाँ पे एटलीस्ट यानी कि कम से कम आपका यहाँ पे आठ कैरेक्टर का होना चाहिए। दूसरा, इसमें कम से कम एक नंबर होना चाहिए या फिर कोई एक सिंबल होना चाहिए, जैसे कि एट द रेट हो गया, हैज हो गया, डॉलर का आइकन हो गया, परसेंट का आइकन हो गया। आप इसमें से कोई भी एक सिंबल भी ऐड कर सकते हैं। और तीसरा, आपको यहाँ पे कॉमन वर्ड यूज़ नहीं करना है। चौथा, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा use upper and lower case letter, यानी कि आपके पासवर्ड में कैपिटल लेटर भी होने चाहिए और स्मॉल लेटर भी होने चाहिए। पासवर्ड आपको किस तरीके से बनाना है स्क्रीन पे आपको एग्जाम्पल के तौर पे देखने को मिल रहा होगा। ओके, पासवर्ड क्रिएट करने के बाद नीचे आप यहाँ सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अब आपको यहाँ पे अपना बिजनेस टाइप बताना होगा, जिसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारे बिजनेस ओपन हो जाएंगे। आप यहाँ पे जो भी सेलेक्ट करना चाहते हैं सिंपली आप अपने हिसाब से अपना एक बिजनेस यहाँ पे सेट कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ इंडिविजुअल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको प्रोडक्ट या फिर सर्विस का आपको यहाँ पे कीवर्ड डालना होगा। जैसे भी आपके यहाँ पे सर्विस है उसी हिसाब से आप यहाँ पे अपना कीवर्ड डाल सकते हैं। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपना कीवर्ड टाइप कर सकते हैं, लिख सकते हैं। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे अपना पर्पस कोड इंटर करना होगा। पर्पस कोड आपको यहाँ पे किस तरीके से इंटर करना है, इसके लिए आप यहाँ एरो के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारे वर्क आ जाएंगे, जिसके थ्रू भी आप यहाँ पे पैसे अर्न करना चाहते हैं, अपने paypal account में डालना चाहते हैं। आपको यहाँ पे काफ़ी सारे आपको यहाँ पे वर्क देखने को मिल जाएंगे। अगर आप यहाँ पे अर्निंग ऐप के थ्रू इसमें पैसे डालना चाहते हैं या फिर डाटा एंट्री के through, data base, data processing charge, जिसके भी थ्रू आप यहाँ पे अर्निंग करना चाहते हैं, अपने paypal account में पैसे डालना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं, आप यहाँ पे अपने हिसाब से कोई भी एक आप यहाँ पे पर्पस कोड सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, उसके बाद आप यहाँ पे अपना पैन कार्ड नंबर इंटर करेंगे और यहाँ पे आप अपना सीसी स्टेटमेंट नेम देंगे, यानी कि आप यहाँ पे जो भी सीसी स्टेटमेंट नेम देंगे वो यहाँ पे 11 अल्फ़ा न्यूमेरिक कैरेक्टर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और ये आपके कस्टमर के कार्ड स्टेटमेंट में शो होगा। जैसे बाकी एप्लीकेशन में यूपीआई आईडी होती है, सेम इसी तरीके से आप इसे भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। आपको किस तरीके से क्रिएट करना है स्क्रीन पे आपको बगल में देखने को मिल रहा होगा। ओके, और अगर आपके पास यहाँ पे कोई भी बिजनेस यूआरएल है तो आप उसे यहाँ पे इंटर कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं। और अगर आपके पास यहाँ पे नहीं है तो आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं, इसकी कोई भी ज़रूरत नहीं है। सब कुछ यहाँ पे कंप्लीट करने के बाद नीचे आप यहाँ सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अब आपको यहाँ पे अपने बिजनेस के बारे में बताना होगा। नीचे आप यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस इंटर करेंगे और यहाँ पे आप अपना पासवर्ड इंटर करेंगे। ओके, और नीचे आप यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम इंटर करेंगे, यहाँ पे मिडल नेम इंटर करेंगे, अगर आपके पास है तो आप इसे इंटर कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। ओके, नीचे आप यहाँ पे अपना लीगल यानी कि लास्ट नेम यहाँ पे इंटर करेंगे और यहाँ पे आपकी कंट्री पहले से सिलेक्टेड होगी। नीचे आप यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ यानी कि डीओबी सेट करेंगे। प्राइमरी कॉन्टैक्ट एड्रेस आप यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ पे पिन कोड लिखेंगे, यहाँ पे एड्रेस लाइन वन में आप यहाँ पे एड्रेस लिखेंगे, एड्रेस लाइन टू में भी आप यहाँ पे अपना एड्रेस लिखेंगे और टाउन सिटी आप यहाँ पे अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और स्टेट पे क्लिक करके आप यहाँ से अपना स्टेट चूज़ करेंगे। यहाँ पे आप अपना primary contact phone number enter करेंगे और यहाँ पे आप कौन सी करेंसी में पैसे लेना चाहते हैं आप उसे यहाँ पे सेट करेंगे। ओके, तो फिलहाल यहाँ पे सभी लोग ज़्यादातर यहाँ पे यूएस डॉलर ही सेट करते हैं, तो हम भी यहाँ पे यूएस डॉलर ही सेट करेंगे क्योंकि यही बेटर होता है। आपको यहाँ पे इंडियन करेंसी में पैसे नहीं दिए जाते हैं। ओके, तो हम इसे इसी पे रहने देते हैं। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, सिंपली आप इस पर टैप करेंगे। उसके बाद अब आपका यहाँ पे एक अकाउंट बन चुका है। आपसे यहाँ पे कुछ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा है first what do you sell, यानी कि आप पहले यहाँ पे क्या बेचना चाहते हैं। तो हम यहाँ अदर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ पे अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। ओके, उसके बाद आप नीचे यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दूसरा यहाँ पे है next how would you like to sell, यानी कि आप यहाँ पे किसके थ्रू सामान बेचना पसंद करेंगे। ओके, आप यहाँ पे वेबसाइट या फिर एप्लीकेशन के थ्रू पैसे लेना चाहते हैं, सेंड इनवॉइस आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे create a link you can use to request payment, आप यहाँ पे एक लिंक को जनरेट करके उसके थ्रू भी आप यहाँ पे पैसे ले सकते हैं। ओके, तो आपको यहाँ पे जो भी तरीका पसंद आता है सिंपली आप उस पर क्लिक करेंगे। ओके, उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। आप यहाँ पे सभी पे क्लिक कर सकते हैं। ओके, जो भी आपको, अगर आपको यहाँ पे तीनों पसंद है तो आप तीनों पे क्लिक कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हम नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
उसके बाद आप इन दोनों को टिक करेंगे। टिक करने के बाद दोबारा से आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे फाइनली यानी कि लास्ट यहाँ पे पूछा जाएगा what type of setup experience is best for you, यानी कि आपके लिए यहाँ पे कौन सा एक्सपीरियंस बेस्ट रहेगा, आप अपने हिसाब से यहाँ पे चूज कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आप यहाँ नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ओके, उसके बाद आपके सामने यहाँ पे ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आपने वहाँ पे जो भी क्वेश्चन का आंसर दिया सारे फीचर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ओके, उसके बाद आपको नीचे यहाँ स्टार्ट सेटअप के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। उसके बाद आप यहाँ ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब आपके सामने यहाँ पे paypal एप्लीकेशन का डैशबोर्ड पूरी तरह से ओपन हो चुका है। सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको इसी तरीके से paypal एप्लीकेशन अब हर बार देखने को मिलेगी। ओके, और आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यहाँ पे आपका paypal बैलेंस देखने को मिल जाएगा। हमारा यहाँ पे paypal बैलेंस यूएसडी में शो हो रहा है। आप यहाँ पे जो भी करेंसी सेट करेंगे उसी हिसाब से आपका यहाँ पे बैलेंस शो होगा। ओके, और नीचे आपको यहाँ पे इनसाइट देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पे जो भी पैसे रिसीव करेंगे यानी कि जो भी पैसे आपके paypal account में आएंगे सारे पैसे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और जो भी पैसे आप यहाँ पे खर्च करेंगे, स्पेंड करेंगे, वो सारे पैसे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, यानी कि ट्रांजैक्शन हिस्ट्री आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। उसके बाद आप यहाँ थ्री लाइन्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। फिर नीचे आप यहाँ पे एंड गेट पेड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाएगा मनी का। आप सिंपली मनी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके सामने यहाँ पे आपके पैसे ओपन हो जाएंगे। फिलहाल हमारे अकाउंट में यहाँ पे एक भी पैसे नहीं है, इसलिए यहाँ पे जीरो रुपये शो हो रहे हैं। तो आप यहाँ पे इंटरनेशनल पैसों का लेन देन कर सकते हैं। ओके, नीचे आपको यहाँ पे मर्चेंट फीस देखने को मिल जाएगी। इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे मर्चेंट फीस देख सकते हैं। यहाँ पे आपको सेंड और रिक्वेस्ट पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद हमारे सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप यहाँ पे किसी भी पर्सन को पैसे सेंड करना चाहते हैं तो सिंपली आप यहाँ पे उसका यूज़र नेम या फिर उसका नाम आप यहाँ पे टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद आपके सामने यहाँ पे काफ़ी सारे अकाउंट ओपन हो जाएंगे। ओके, तो इनमें से आप यहाँ पे जिस भी पर्सन को पैसे सेंड करना चाहते हैं, अगर आपके सामने उसकी प्रोफाइल आ चुकी है, आप उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे जितने भी पैसे सेंड करना चाहते हैं आप काफ़ी आसानी से उसे यहाँ पे पैसे सेंड कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पे इनवॉइस का मिल जाता है, आप इसके थ्रू भी पैसे सेंड कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इसके थ्रू किसी भी पर्सन को रिक्वेस्ट भेज सकते हैं पैसे के लिए। ओके, सेम आप उसी तरीके से यहाँ पे नाम, यूज़र नेम वगैरह आप यहाँ पे एंटर करके उसे सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद जैसे उसकी प्रोफाइल आपके सामने यहाँ पे आ जाती है, सिंपली आप उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप उसे यहाँ पे रिक्वेस्ट भेज सकते हैं पैसों के लिए। ओके, उसके बाद आप नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे link a new bank account का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करके यहाँ पे अपना एक बैंक अकाउंट भी ऐड कर सकते हैं। ओके, नीचे आपको यहाँ पे कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप यहाँ पे कार्ड ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कार्ड भी ऐड कर सकते हैं। ओके, तो फिलहाल हम आपको यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट लिंक करके यहाँ पे दिखा देते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे आईएफएससी कोड एंटर करेंगे, यहाँ पे अकाउंट नंबर एंटर करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे बिजनेस नेम और पर्सनल नेम सेम यही रहेगा। उसके बाद नीचे आप यहाँ लिंक योर बैंक अकाउंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे।
अब आपके सामने यहाँ पे लिख आ जाएगा how to confirm your bank account, यानी कि आपका बैंक अकाउंट यहाँ पे किस तरीके से कंफर्म होगा। नीचे आपको यहाँ पे दो स्टेप मिल जाते हैं। पहला स्टेप यहाँ पे ये आपको दो स्मॉल डिपॉजिट सेंड करेंगे जो कि यहाँ पे 1.5 रुपये से भी कम होंगे और ये आपको तीन से पाँच दिन के अंदर में रिसीव हो जाएंगे। रिसीव होने के बाद आपको यहाँ पे दूसरा स्टेप स्टार्ट हो जाता है। आपको अपने paypal में लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद आपको पेमेंट ऑप्शन से अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के बाद आपको जो भी दो स्मॉल डिपॉजिट यहाँ पे रिसीव हुए paypal की तरफ से, आपको उस अमाउंट को यहाँ पे एंटर करना होगा, टाइप करना होगा। टाइप करने के बाद आपका बैंक अकाउंट यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा। नीचे आपको यहाँ पे सेंड पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपने इसे यहाँ पे देख लिया कि किस तरीके से आपको यहाँ पे किसी भी पर्सन को पैसे सेंड करना है और रिक्वेस्ट पेमेंट भी आपने यहाँ पे देख लिया कि किस तरीके से आपको किसी भी पर्सन को रिक्वेस्ट भेजनी है पैसे के लिए। नीचे आपको यहाँ पे PayPal checkout, subscription, PayPal button, PayPal me, sell on social, सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ओके, तो मैंने आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फीचर आपको यहाँ पे बता दिए हैं कि किस तरीके से आपको यहाँ पे अकाउंट बनाना है, किस तरीके से आपको यहाँ पे बैंक ऐड करना है, किस तरीके से आपको यहाँ पे किसी भी पर्सन को पैसे सेंड करना है और किस तरीके से आपको यहाँ पे पैसे रिसीव करने हैं। अगर आप यहाँ पे किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू इसमें पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो नीचे आपको यहाँ पे डेवलपर का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे चेकआउट ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कि अगर आप यहाँ पे किसी भी एप्लीकेशन के थ्रू पैसे इसमें ट्रांसफ़र करते हैं तो आपको यहाँ पे कैसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे paypal यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, कुछ ऐसा भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर आप यहाँ पे किसी भी एप्लीकेशन से पैसे निकालते हैं तो आपको यहाँ पे ऐसा ऑप्शन भी देखने को मिल जाएगा जिसमें से आप यहाँ पे paypal को सिलेक्ट करके अपने paypal account में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
तो इस तरीके से आप अपना एक फ्रेश paypal account open कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आपका फिर भी कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे comment करके आप मुझसे पूछ सकते हैं।